रामबान इलाज है, देशी घर का फारमूला है, वो आज हम आपको वीडियो में कवर करवा रहे हैं नमस्कार पसुपालक सातियों, सातियों आपके अपने यूटूब चैनल रावत मुर्रा डेरी फारम पर आपका हार्दिक स्वागत व्याभी नंदन है सातियों आज फिर आपके सामने हाजर हुए हैं एक और नई वीडियो लेकर लें तो आज की वीडियो का टॉपिक है वो है पूछ के उपर जो कि साइद पहली बार ही यूटूब पे ऐसी वीडियो आ रही होगी तो मेरी आप से रोकैस्ट है कि जो भाई हमें देख पा रहे हैं वो प्लीज वीडियो को सेयर करते रहें जिससे कि किसी और भाई को भी नुस्का मिल सके हैं तो चलिए साथ यो वीडियो सुरू करते हैं और बताते हैं इसके बारे हमारी पूँच होती है ये कैई वर छोटी होती है जो घुटनों से ऊपर होती है बच्चे की भी पूँच बहुत बच्चे ऐसे होते हैं पसूँ के जो जिनकी पूँच उची होती है तो उसको हम लंबा कैसे करें क्योंकि ये हमारी सबसे जादा जो पूँच है वो पसू क को संदर बनाती है इससे पसू की शुनरता है वो चार चांद लगा देती है तो पसु की पूच को और लंबा जो करने कर रामबान इलाज है देसी घर का फार्मूला है वह आज हम आपको वीडियो में जिए फैसे की पूच होती है जो जोटी होती है तो वो सबसे पहले हमें क्या करना है सबसे पहले सैम्पू लेनी है हमें और Pen लेकर के जमिसे ये हम aus साप कर रही है सबसे पहले तो हमें इस पर सैंपू लगा करके यह बिल्कुल क्लीन कर लेनी है आपके मैं कह रहाँ कि जो आपकी भैस की पूँच जो है वो छोटी हो या उसके बाल बिल्कुल खतम हो चुके हो बाल नहीं आ रहे हो तो वो भी आ जाएंगे और बिल्कुल बहुत सुन्दर लंगने लगी क्योंकि पसू की पूँच है जो वो सुन्दरता का एक बहुत बड़ा महत्व है पसू के लिए तो सबसे पहले हमें ये अच्छे से सैंपू से क्लीन कर लेनी है कर दो कर दो तो इसमें हमें ये पहले साप कर लेनी है साप करने के बाद इसका जो अब बिल्कुल गुली होती है वो गुली आपको निकाल लेनी है ऐसे बिल्कुल आप देख सकते हो ऐसे गुली निकाल लेनी है और इस पर ये सरसों का तेल लेना है ये सरसों का तेल इस परकार ऐसे इस पर डालते रहना आप देखोगे आप एक महिना ये रुटीन से कर लो आप देखोगे आपकी बहुत ही जादा आपको पूच में जो ग्रोथ है वो देखनों के मलेगी और इससे ना कोई सूंडी लगना और कोई परेशानी होती है जो वो सब खतम हो जाती है और आपकी जो पूच है पसू की वो बहुत ही अच्छी संदर करता है तो सातियों आज की जो वीडियो थी वह यही थी आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लायक और सब्सक्राइब करें वीडियो के साथसायर भी करते रहें कि कि और भाई का भी जो इससे फायदा हो सकए तो इसी के साथ मिलते हैं अगली मीडियो में नमस्कार सस्त्रेकाल जैहिंद राम राव